ग्रामीण क्षेत्रों में प्रतिभाओं को निखारने के लिए चार दिवसीय सांसद खेल महोत्सव का हुआ आयोजन। दिनांक पच्चीस मई से लेकर उनतीस मई तक होने वाले चार दिवसीय सांसद खेल महोत्सव का आयोजन महाराजगंज उन्नीस लोकसभा क्षेत्र में किया गया है, जिसका उद्घाटन गुरुवार को उच्चतर माध्यमिक विद्यालय जलालपुर में प्रातः आठ बजे महाराजगंज सांसद जनार्दन सिंह सिग्रीवाल करेंगे। यह खेल बनियापुर, जलालपुर, तरैया, मशरख, एकमा, वसंतपुर तथा महाराजगंज में आयोजित किया गया है। श्री सिग्रीवाल ने कहा कि इस खेल का उद्देश्य है कि ग्रामीण क्षेत्र में प्रतिभाओं को निखारना। इसमें जीतने वाले प्रतिभागियों को पाँच दिनों के लिए दिल्ली भ्रमण पर ले जाया जाएगा, जिससे बच्चों को खेल के प्रति रुचि बढ़े। इसमें शामिल खेल खो खो, एथलेटिक्स, कबड्डी, दौड़, ऊंची कूद, लंबी कूद, गोला फेंक, वॉलीबॉल, हैंडबॉल, फुटबॉल है। आगे इसका और क्या उद्देश्य है, इस खेल का क्या क्या प्रक्रिया है, वो सुनिए महाराजगंज के सांसद जनार्दन सिंह सिग्रीवाल से।
देखिए, यह इसका एक बड़ा उद्देश्य है, बड़ा सोच भी है। गांव के युवाओं को, गांव के छात्रों को, गांव के बच्चों को राष्ट्रीय मंच मिले, उसके प्रतिभा को जागृत किया जाए, उसके जो अंदर के एनर्जी है खेल के प्रति उसको और उत्साहित किया जाए, इसका एक प्रयास है सांसद खेल महोत्सव। हमें गांव को गांव से, पंचायत को पंचायत से, फिर प्रखंड और पूरे लोकसभा स्तर पर यह खेल आयोजित है। बालक बालिका दोनों वर्ग का खेल होने वाला है। विशेष कर कर ग्रामीण खेलों को ज़्यादा प्रोत्साहित किया गया है, जिसमें क्रॉस कंट्री भी दौड़ होगा, एथलीट्स के भी दौड़ होंगे, लॉन्ग जंप, हाई जंप होंगे, उसके अलावा फुटबॉल होगा, खो खो होगा, कबड्डी होगा, वॉलीबॉल होगा। यह सब खेल आयोजित किए जाएंगे जो ग्रामीण क्षेत्रों में हम आसानी से खेल सकते हैं और प्रतिभा को निखारने का काम हम कर सकते हैं। इसके बाद इसका सबसे बड़ा उद्देश्य यह है कि जो इसमें प्रतिभागी चुने जाएंगे सामाजिक समीकरण के अनुसार और क्षेत्रीय समीकरण के अनुसार, उनको दिल्ली भ्रमण कराया जाएगा। और दिल्ली भ्रमण सिर्फ दिल्ली का भ्रमण नहीं होगा, उनको फिर वहाँ राष्ट्रपति भवन का भ्रमण, उनसे मिलाना, प्रधानमंत्री जी से मिलाना, लोकसभा भवन को घुमाना दिखाना और वहाँ के खेल संघों के अध्यक्षों से, खेल मंत्री से, गृह मंत्री से, रक्षा मंत्री से और वहाँ के जो ऐतिहासिक प्लेस हैं उस सब के दर्शन कराना। यह पाँच दिन का ट्रिप होगा आने जाने को लेकर के। इसकी पूरी व्यवस्था यही खेल जो आयोजन हो रहा है सांसद खेल उत्सव, उसी के माध्यम से किया जाएगा। माने उनको एक उचित प्लेटफॉर्म मिले और उनके लिए एक ऐतिहासिक हो जाए, वो इतिहास के पन्ने में वह दर्ज हो जाए। क्योंकि कोई भी नौजवान, कोई भी छात्र, कोई भी युवा अगर राष्ट्रपति से मिलने जाएगा, राष्ट्रपति से मिलकर के लौटेगा, प्रधानमंत्री से मिलेगा, मिलकर के लौटेगा, तो उसके अंदर के जो सुसुप्त भी जो ताकत है वह जागृत होगी और वह आकर के एक ब्रांड एम्बेसडर भी बनेगा और दूसरे को ही प्रोत्साहित करेगा। यह है कि एक परंपरा, एक सिस्टम बन जाए। और खेल का तो एक सीमा है कि हम पच्चीस से उनतीस तक करेंगे, लेकिन यह खेल का दौर यह लगातार चलते रहेगा। यह एक मन में है कि यह सीमा में इसको नहीं बांधा जाएगा। आगे ठीक है, अलग अलग खेलों में अभी कब लोग प्रयास करेंगे कि पूरे क्षेत्र भर में फुटबॉल का खेल हो, हर मैदानों में खेल हो। एक टीम गांव की रहेगी, अगल बगल के आयोजक का रहेगा और एक टीम बाहर का रहेगा। पहले उसके बारे में, फुटबॉल के बारे में बताएंगे, उसके विशेषज्ञ जो होंगे इसके खेलने का, इस तरीके का, और फिर खेल होगा। और यह बालिकाओं में होगा, बच्चों में होगा, कहीं वॉलीबॉल होगा, उसके बारे में बताना, एक शिक्षित भी करना और उसको उत्साहित कर करके एक उचित मंच दिलाना, इससे पूरे सांसद खेल उत्सव का सबसे बड़ा उद्देश्य है कि हम क्षेत्र के युवाओं में उसके एनर्जी और उसके ताकत को जागृत करें और इस लोकसभा क्षेत्र के साथ पूरे देश के मंच पर उसको ले जाने का यह एक प्रयास है, बड़ा प्रयास है।
तो कोई भी बच्चा इसमें आ, मतलब आ सकता है क्या? क्या प्रक्रिया है?
कोई कोई भी बच्चा आ सकता है, लेकिन इसका क्षेत्र लिमिट है। वह वह बच्चा होगा सिर्फ महाराजगंज लोकसभा क्षेत्र का। उसका चूंकि रजिस्ट्रेशन है, रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, अभी आपको इशू कर दिया जाएगा, रजिस्टर्ड होगा, उसमें उसके सारे पंजीयन होंगे, माने रिकॉर्ड का होगा, ये खेल के में रिकॉर्ड होगा। और जो भी प्रतिभागी होंगे सबको कोई ना कोई प्राइज़ दिया जाएगा, उसको प्रशस्ति पत्र मिलेगा कि हमने इसमें शिरकत किया। एक नंबर दो नंबर होंगे तो उसको तो हम सम्मानित करेंगे ही, मेडल, गोल्ड मेडल, लेकिन उसका सम्मान लगातार वह चलते रहेगा। मैंने जो कहा कि दिल्ली भ्रमण की अलग परिकल्पना है, परिकल्पना है, ये सब लोग इस परिकल्पना को कर भी नहीं सकते हैं, लेकिन हम लोगों को क्षेत्र को कैसे युवाओं को जागृत किया जाए और उसको कैसे सम्मान मिले, सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास सबके प्रयास से कैसे जुटे, इसके लिए हम सब उसमें प्रयासरत हैं। न इसमें कोई जाति है न धर्म है, इसमें हर को इस खेल में इसमें मौका मिलने वाला है और सबको उत्साहित करने का प्रयास किया जा रहा है।
जीत गइलन, अथी अथी बा जीत गइलन तो उनकर मेरिट, हार गइलन तो जनार्दन सिग्रीवाल के मेरिट, टिकट कट गइल तो उनकर मेरिट, मिल गइल तो उनकर अथी सिग्रीवाल जी के नाम मिलल, सिग्रीवाल जी के मेरिट।